सो हाय फ्रेंड्स, जैसे कि हमने कल एनालिसिस वीडियो जो अगर आपने देखा था शाम का, तो हमने ये डिसाइड किया था, ये जोन मैंने ड्रॉ किया था, मैंने आपको बताया था कि जिस भी डायरेक्शन में ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन आएगा मैं उस डायरेक्शन में एंट्री ले लूँगा, उल्टी डायरेक्शन का यहाँ तक कहीं का स्टॉप लॉस लगा के। तो ऐसे ही मैंने आज किया है। जब यहाँ पे ब्रेकआउट आया, ये वाली कैंडल पे मैंने एंट्री ले ली थी और उसके बाद मैंने वेट किया, स्टॉप लॉस रख दिया है मैंने 78.65 और सेम चीज़ मैंने, सेम ट्रेड मैंने यहाँ पे टेलीग्राम पे आपके साथ शेयर कर दी थी। जब मैंने ट्रेड डाली मैंने टेलीग्राम पे आपको शेयर कर दी थी। तो अभी मैं आपको अपडेट बता रहा हूँ कि यहाँ पे हमारी एंट्री हुई है और अभी मार्केट यहाँ पे एज ऑफ now अगर हम देखें तो हमें एक हज़ार रुपये का प्रॉफिट हो रहा है। लेकिन यहाँ पे आपको एक और चीज़ कंसीडर देखनी होगी, क्योंकि मैंने ट्रेड गलती से दूसरे अकाउंट में डाल दी थी और उसमें मैंने यहाँ पे देखिए ये वाली ट्रेड डाल दी थी मैंने गलती से, इस अकाउंट में ट्रेड नहीं करनी थी मैंने USDINR की, तो मैंने इसमें डाल दी थी। तो यहाँ पे दो सौ रुपये का, ढाई सौ रुपये, टू सिक्सटी टू का लॉस भी है। तो अगर हम यहाँ पे देखें तो टू सिक्सटी टू माइनस करेंगे तो अप्रॉक्सीमेटली साढ़े सात सौ का प्रॉफिट चल रहा है एज ऑफ now. तो स्टॉप लॉस मैंने यहाँ पे लगा दिया हुआ है। सिंपल सेटअप था, कल का वीडियो आपने नहीं देखा है तो वो देख लेना, नहीं तो मैं आपको थोड़ा यहाँ पे एक्सप्लेन कर देता हूँ। सिंपल आप देख रहे हो कि मार्केट यहाँ पे साइडवेज जोन में चला गया था, तो ये तो ऑब्वियस था कि मार्केट ने किसी डायरेक्शन में जाना है अभी। लेकिन यहाँ पे डेली में हम जाएँ तो यहाँ पे USDINR एक मंथली, सॉरी एक स्पोर्ट जोन पे भी आ चुका था। तो इसी वजह से यहाँ पे मैंने डिस्कस किया था आपके साथ कि कोई ना कोई रिएक्शन यहाँ पे आ सकता है और एक्सपेक्टेड रिएक्शन था। अगर हेल्दी ट्रेंड को फॉलो करना हो तो यही असली होता है कि यहाँ पे थोड़ा मार्केट ऊपर जाए फिर गिरना शुरू करे, या यहाँ से अगर रिवर्सल होना है तो सीधा ऊपर चला जाए, क्योंकि ये एक बड़ा सपोर्ट जोन है, कोई छोटा सपोर्ट जोन है नहीं, तो इसी वजह से मार्केट यहाँ से ऊपर भी जा सकता है। तो हमने वैसे ही किया, हमने एक जोन ड्रॉ किया हुआ था, जिस भी डायरेक्शन का, जैसे ऊपर की डायरेक्शन का हमें ब्रेकआउट दिख गया तो हमने ऊपर की डायरेक्शन का अपना ट्रेड ले लिया। अभी टारगेट क्या है, स्टॉप लॉस तो मैंने आपको यहाँ पे स्टॉप लॉस तो मैंने आपको यहाँ पे बता दिया है कि स्टॉप लॉस हमने लगा दिया है। टारगेट जैसे आप अगर कुछ दिनों से आप देख रहे होगे कि हम टारगेट के बिना काम कर रहे हैं, तो आज भी मेरा कोई टारगेट नहीं है। शाम तक मैं वेट करूँगा, जो भी मुझे प्रॉफिट लॉस होगा मैं उसको बुक कर लूँगा, ठीक है। ये मेरा टारगेट है कि 440 445 के बीच का टारगेट हो गया टाइम का, कि उसके बीच जो भी प्रॉफिट लॉस होगा हम उसको बुक कर लेंगे। एज ऑफ now हम फिर से हम देख लेते हैं, जैसे कि हज़ार रुपये के करीब का प्रॉफिट चल रहा है हमें, तो हमें सिर्फ वेट करना है शाम तक का, जो भी प्रॉफिट लॉस होगा मैं बुक करके आपको बता दूंगा। अगर स्टॉप लॉस हिट हो गया तो वो भी मैं आपको अपडेट कर दूंगा। सो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए हमने ऑलमोस्ट 1 ratio 1 अचीव कर लिया है। यहाँ पे अगर हम देखें तो एज ऑफ now हम सोलह सौ रुपये के प्रॉफिट में चल रहे हैं। सोलह में सोलह सौ में से हमें ये वाला लॉस कम करना है, क्योंकि ये ट्रेड मैंने उधर मिस्टेकनली डाल दी थी।
और इसको माइनस करेंगे तो 260 माइनस करने हैं, मतलब चौदह पंद्रह सौ का प्रॉफिट हो रहा है हमें। मतलब हमने almost one ratio, I mean one ratio one achieve कर लिया है। तो अभी हम क्या करेंगे, अपने स्टॉप लॉस को भी ट्रेल करेंगे। स्टॉप लॉस को ट्रेल करना है हमने और यहाँ कहीं पे रखेंगे अभी स्टॉप लॉस हमारा 69.80 पे रख देते हैं अपना स्टॉप लॉस, ठीक है। अगर इससे नीचे मार्केट आएगा तो फिर गिर ही जाएगा मार्केट, ऑब्वियसली है, ऑब्वियस है ये। तो हम क्या करने वाले हैं, seventy eight point six nine seven five, seventy eight point six nine six eight seven five, तो हमने इसको रख दिया अपना stop loss. So okay friends, अभी देखिए अभी हमने अपना स्टॉप लॉस कम कर दिया है, I mean stop loss कम कर दिया मतलब रिस्क कम कर दिया है। अभी हम हमारा रिस्क यहाँ पे, यहाँ पे था पहले स्टॉप लॉस हमारा 65 पे, अभी हमने 0.05 कम कर दिया है, मतलब कितना कम हो गया हमारा 0.05 मल्टीप्लाई बाय 6000, तीन सौ रुपये लॉस कम हो गया, मतलब अभी हमारा बारह सौ रुपये लॉस चल रहा है। वेट हमने शाम तक करना है, शाम को जो भी रिजल्ट आएगा मैं उसको एक्सेप्ट करेंगे हम, ओके। तो अभी हमने वेट करना है। एज ऑफ नाउ अगर हम देखें तो हमें 1800 के करीब का प्रॉफिट हो रहा है, ठीक है। हमें वेट करना है, वन रेशो वन तो अचीव हो चुका है हमारा, लेकिन फिर भी हम वेट करेंगे आज कि डे एंड पे जो भी होगा उसको एक्सेप्ट करेंगे, ठीक है। सो फ्रेंड्स, अभी देखिए एक अच्छी रैली देखने को मिली है आज हमें। तो फॉर सम रीज़न आज मैं 440 तक वेट नहीं कर सकता हूँ, मुझे कहीं बाहर जाना है और मैं नहीं चाहता कि मैं मार्केट को वॉच ना करूँ, आई I mean mean, मैं ट्रेड को ऐसे नेकेड नहीं छोड़ना चाहता कि कोई स्टॉप लॉस लगा के बस हम नेकेड छोड़ दें। तो इसलिए मैंने अभी ये डिसाइड किया कि मैं इस ट्रेड को आज क्लोज़ करूँगा। सो अभी एज ऑफ नाउ अगर हम देखें तो हमें 2500 के करीब का प्रॉफिट हो रहा है। तो आज हम इस प्रॉफिट को बुक करेंगे। आज हम 440 तक वेट नहीं कर सकते, जैसे मैंने आपको बताया मुझे बाहर जाना है, तो इसी वजह से आज मैं यहाँ पे एग्जिट कर रहा हूँ इस ट्रेड से। इसको हम मार्केट पे एग्जिट करने वाले हैं। सो ओके, यहाँ पे आज हम देखें तो 2475 पे बुक किए हैं आज हमने। आज हम फाइल को अपडेट करते हैं तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, आज है 3 तारीख, आज हमने ट्रेड किया है छः ट्रेड, छः लोट्स में। देखिए मैंने पाँच का डाला था, मिस्टेकनली, आई मीन पाँच का ट्रेड करना था, लेकिन मिस्टेकनली क्योंकि मैंने यहाँ पे ट्रेड क्लोज़ किया था, यहाँ पे देखिए यहाँ पे पाँच लोट में ट्रेड किया हुआ था मैंने। ऑर्डर्स में जाएंगे, ये देखिए पाँच लोट में ट्रेड किया था, लेकिन मिस्टेकनली जब इधर ट्रेड डालना था मैंने इधर शिफ्ट किया अपना ट्रेड, तो क्या हुआ कि मुझसे छः लोट में ट्रेड हो गया, ठीक है, इसी वजह से। और यहाँ पे अभी देखिए प्रॉफिट जो हमारे टोटल हुआ है ना, उसमें से हमें 262 माइनस करने हैं, क्योंकि दूसरी तरफ मैंने शिफ्ट की था trade, I mean so actually में हमें बाईस सौ तेरह रुपये का प्रॉफिट हुआ है, क्योंकि इधर मैंने ट्रेड क्लोज़ किया था जिसमें मुझे 262 का लॉस हुआ था। ओके, तो two twenty two hundred thirteen rupees का प्रॉफिट हुआ है। तो आज मैं इसको अपडेट कर लेता हूँ। आज हमने किया है बाय, और कितना प्रॉफिट हुआ, बाईस सौ तेरह रुपये। अभी हम टोटल देखें तो टोटल हम उनतीस सौ एट्टी एट अट्ठासी रुपये के प्रॉफिट में चल रहे हैं। तो आज का लर्निंग था फॉलो द ट्रेड प्लान, ठीक है। तो आज का ट्रेड हुआ ख़त्म। मैं फिर से थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दूं। देखिए आज का लर्निंग का मैं बता दूं, देखिए सिंपल हमने कल शाम को मैंने एनालिसिस वीडियो जो डाला था उसमें मैंने आपको बता दिया था कि मेरा ट्रेड प्लान क्या रहने वाला है। तो उसके अकॉर्डिंग मैंने बताया था ये जोन जब भी ब्रेक किसी भी डायरेक्शन में ब्रेक होगा तो मैं ब्लाइंडली आई मीन बिना कुछ सोचे ट्रेड डाल दूंगा अपना। वैसे ही मैंने किया, यहाँ पे ट्रेड डाल दिया। ओके, तो अभी कल शाम को, आज शाम को जो वीडियो आएगा एनालिसिस, निफ्टी एनालिसिस वीडियो, उसमें मैंने USDINR के एनालिसिस करने भी शुरू किए हैं। आप वो वीडियो भी देख लेना, उसमें मैं कल हमने क्या ट्रेड प्लान करने वो डिसाइड करेंगे हम, ठीक है। So thank you very much for watching this video. I hope आपको ये वीडियो अच्छे लगते हो। अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगते हैं तो कृपया इनको लाइक करें, शेयर करें, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।